जय श्री कृष्णा दोस्तों welcome back to our channel. I hope आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ ये बहुत ही प्यारा सा मेकअप लुक शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही ईजी है क्रिएट करना और बहुत ही प्यारा लगता है। आप इसे इंडियन वेस्टर्न किसी के साथ भी कर सकते हैं या आपको कोई मेकअप लुक जब समझ में ना आए, इवन आप इसे फंक्शन में भी कैरी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही ईजी तरीके से ये क्रिएट हो जाता है। और वीडियो में मैंने कोई भी फिल्टर का यूज़ नहीं करा है, ना ही एक्स्ट्रा लाइट का यूज़ करा है। देखिए मैं बाहर नेचुरल लाइट में बैठ के शूट कर रही हूँ और कोई फिल्टर नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैंने अपनी स्किन को हाइड्रेट करा, निविया सॉफ्ट जो भी मॉइस्चराइजर क्रीम आपको सूट करती हो आप वो लीजिए और अपने फेस को अच्छे से लाइक मॉइस्चराइज कीजिए, स्पेशली नोज़ के पास, आईज़ के पास, लिप्स के पास, जहाँ से जनरली हमारा जो मेकअप है वो क्रैक हो जाता है। तो इसको अच्छे से मॉइस्चराइज करने के बाद हम एक मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारी स्किन में ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। और लिप्स को भी मॉइस्चराइज करना चाहिए दोस्तों ज़रूर, जैसे हम फेस को करते हैं लिप्स आप कोई भी लिप बाम से कर सकते हैं, नहीं है तो आप वैसलीन से कर सकते हैं। तो उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पे लिया है एलोवेरा जेल। ये हमारा प्राइमर का काम भी करेगा, स्किन को हाइड्रेट भी करेगा और स्किन को नुकसान भी नहीं देता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये मैंने अच्छे से लगा लिया है और लगा के इसको स्किन में एब्जॉर्ब करने के लिए अगेन हम एक मिनट का गैप देंगे। गैप इससे ज़रूरी होता है ताकि जो प्रोडक्ट्स हम लगा रहे हैं वो वन बाय वन करके हमारी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएँ और हमारा बेस ज़्यादा अच्छा बने। तो स्किन हमारी हो चुकी है प्रेप। फिर मैंने यहाँ पे लिया एन वाई बे का फाउंडेशन और ये स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर कम प्राइमर है, इल्यूमिनेटिंग। ये स्किन को ग्लोइंग लुक भी देता है, हाइड्रेट भी करता है और प्राइमर का काम भी करता है और साथ में हमारे मेकअप को काफ़ी ग्लोइंग बनाता है। तो आपको ग्लोइंग मेकअप चाहिए हो तो आप इसको फाउंडेशन या अपनी बीबी क्रीम में ऐड मिक्स भी कर सकते हैं, या फिर एक तरीका ये होता है आप इसको पहले लगाइए, एक मिनट का गैप दीजिए, उसके बाद अपनी फाउंडेशन या बीबी क्रीम लगाइए। तो दोनों तरीके से आप किसी भी तरीके से फॉलो कर सकते हैं। यहाँ मैंने इसको मिक्स करा है क्योंकि मुझे बहुत लाइट सी कवरेज चाहिए थी, मुझे बहुत ज़्यादा कवरेज नहीं चाहिए थी। और एन वाई बे का ये जो फाउंडेशन है इसकी कवरेज क्या है, मीडियम है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं है। तो नेचुरल लुक के लिए कहने को ये फाउंडेशन है, पर नेचुरल लुक देता है काफ़ी और काफ़ी अच्छा है और अफोर्डेबल भी है। आप इसे ट्राई कर सकते हैं दोस्तों, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। मैं सारे अपने पर्सनल फेवरेट जो मेकअप प्रोडक्ट्स हैं उनके बारे में आपको बता रही हूँ और उन्हीं से मेकअप लुक मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ। तो यहाँ मैंने डैम ब्यूटी ब्लेंडर से डैप डैप करके सेट कर लिया अच्छे से, जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट था वो हट गया। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है ये इनसाइड का कंसीलर और ये मैंने यूज़ करा अपनी आंखों के ऊपर और आंखों के नीचे और जो फेस पे एक दो तिलविल है उनको हाइड करने के लिए। और जहाँ भी आपके ना डिसकलरेशन हो, दाग धब्बे हो, कालापन हो, तो वहाँ पे आप कंसीलर लेके इस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने ये करा है। इसके बाद क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं लगाना है, हल्का हल्का लगाना है। मेन है उसकी ब्लेंडिंग कि आप किस तरह से प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड करते हैं। खाली प्रोडक्ट लगाने से कुछ नहीं होता है। तो हम अप्लाई करेंगे ए बी वाला फार्मूला, यानी कि अप्लाई एंड ब्लेंड। तो यहाँ पे ऊपर देखते हुए मैंने पहले आंखों के नीचे ब्लेंड करा, आप देखेंगे एकदम कितनी फिनिशिंग आ गई, कोई फिल्टर नहीं है, आपको एकदम फ़र्क दिख रहा होगा दोनों आंखों में कि डार्क सर्कल सारे हाइड हो गए और स्किन हो गई एकदम स्मूथ। ये देखिए इस तरह से मैं दूसरी आई का भी कर लूँगी और उसके बाद फिर हम यूज़ करेंगे लूज़ पाउडर। गैप नहीं देना है, फटाफट लूज़ पाउडर लेना है। लूज़ पाउडर बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे, आप कॉम्पैक्ट भी ले सकते हैं इसके बदले, वो लेंगे। हल्का सा डैम ब्यूटी ब्लेंडर में ही लिया है मैंने और अपने अच्छे से यहाँ पे बेस पे लगा लिया है ताकि कोई क्रीज ना आए और मेरा बेस अच्छे से सेट हो जाए कि नीचे भी ऊपर देखते हुए ही हम हमेशा करेंगे। अगर आप ऊपर देखते हुए हमेशा लूज़ पाउडर और कंसीलर को सेट करेंगे आइज़ के नीचे तो कभी भी फाइन लाइंस हमारी नहीं दिखती हैं और फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। और हल्का सा लूज़ पाउडर मैंने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये करने के बाद मैंने लॉक करा है पूरा बेस को अपने हल्के हल्के लूज़ पाउडर से। ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि अभी समझ नहीं आई हैं। आप कॉम्पैक्ट भी यूज़ कर सकते हैं इसके बदले। मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी की ये आई शेडो पैलेट ली जिसमें से बिल्कुल नेचुरल सा कलर लूँगी और मैं पूरी अपनी आईलेट पे एज अ ट्रांजिशन और क्रीज लाइन पे पूरा मतलब पूरा एक तरह से ना बेस बना लूँगी नेक्स्ट स्टेप के लिए। तो यहाँ पे मैंने ये लाइट वाला कलर लिया है और इसको मैंने पूरा अच्छे से अपने आईलिड वगैरह पे अच्छे से अप्लाई कर लिया है। तो हमारी आई मेकअप को क्या मिल गया है एक बेस। तो यहाँ पे क्या और फिनिशिंग आएगी और हमारा आई मेकअप होगा और अच्छा। तो इस तरह से दोनों आई पे आप लगा लेंगे। इसके बाद मैंने मेकअप रिवोल्यूशन की ये शिमर वाली पैलेट ली है अपनी। काफ़ी अच्छी पैलेट है दोस्तों ये। काफ़ी अच्छा इसका पिगमेंटेशन है इसके शेड्स का। एक दो शेड्स को छोड़ के। तो यहाँ पे फिर मैं यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे मैंने लिया है ये वाला कलर। ये देखिए कॉपरिश सा कलर है, चैम्पियन भी आप इसे कह सकते हैं, मैंने लिया और पूरी अपनी आईलेट पे फिंगर की हेल्प से अप्लाई कर लिया। तो दोस्तों इससे ज़्यादा ईजी और क्विक आई मेकअप लुक हो ही नहीं सकता, जिनको आई मेकअप बिल्कुल भी नहीं आता वो इस तरह का आई मेकअप कर सकते हैं। पहले लाइट सा कोई शेड लगाइए पूरे उस पर आईलिड वगैरह पे, ट्रांजिशन पे, एज अ ट्रांजिशन शेड, और फिर उसके ऊपर कोई भी शिमर शेड अप्लाई कर लीजिए। लाइनर लगाइए, काजल लगाइए, मस्कारा लगाइए और आई मेकअप हो गया कंप्लीट। तो यहाँ पे मैं आईब्रोज फिल कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड के आईब्रो फिलिंग किट से। तो यहाँ पे मैं नेचुरल सी लुक दूंगी, बहुत ज़्यादा मैं डार्क आईब्रोज फिलिंग नहीं करूँगी। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे कितनी नेचुरल लुक है आईब्रोज़ की। मैं दूंगी बहुत ज़्यादा डार्क दो ना तो वो अलग से बहुत ज़्यादा आई जो आपका फेस है ड्रामेटिक सा लगता है। और कोशिश करिए आप ब्राउन कलर की ही यूज़ करिए, अगर आपके ब्राउन कलर के जो हैं हेयर्स हैं आईब्रो के या लाइट आईब्रोज है, ब्लैक है तो आपको फिर तो ब्लैक यूज़ करना पड़ेगा, लेकिन बहुत हल्का। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का ब्लश लिया है, जिसे मैंने अच्छे से एक सिर्फ एक डॉट लिया है और हैंड पे ले लिया है, उसको वार्म करके अच्छे से मिक्स ब्लेंड कर मिक्स करके उसको मैंने अच्छे से यहाँ पे फिंगर की हेल्प से पहले अप्लाई कर लिया है। और बाद में मैं इसको हल्के हल्के हाथ से क्या करूँगी, ब्लेंड करूँगी। लेकिन आज मैं क्या कर रही हूँ, कंटोर भी मैं साथ में ले रही हूँ। इसके लिए मैंने एन वाई बेश की कॉन्टोर स्टिक ली है। तो मैं इन दोनों को अब क्या है इकट्ठे से ब्लेंड करूँगी, एक अच्छा सा शेड बन जाएगा। नोज़ पे मैंने दो लाइंस बना ली है, फोर हेड और जो लाइन को मैं कंटोर नहीं कर रही हूँ। अब मैं क्या करूँगी, इन दोनों को आप देखेंगे इकट्ठे ब्लेंड करूँगी। पहले मैंने यहाँ पे ब्लश को ब्लेंड करा, फिर बाद में कंटूर को। तो इससे ना क्या हुआ, काफ़ी दोनों काम मेरे स्टेप एक साथ हो गए और आप देखेंगे काफ़ी फिनिशिंग आई और बहुत अच्छा सा शेड देखिए यहाँ पे नेचुरल सा निकल कर आया। मैं अगेन बोल रही हूँ दोस्तों, कोई फिल्टर नहीं है, नेचुरल लाइट में शूट कर रही हूँ, कोई एक्स्ट्रा लाइट नहीं है। देखेंगे आप कितना नेचुरल शेड आया। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पे कर लिया, पहले लाइट कलर को करा, फिर नीचे अपनी कंट्रोल लाइन को मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया ताकि अलग से कोई हार्श लाइन ना दिखे। तो ये हमारा हो गया इसका। और मैंने क्या करा, फिर फिंगर की हेल्प से मैंने यहाँ पे अपने नोज़ पे अच्छे से जो लाइंस बनाई थी उन्हें कर लिया। और यहाँ पे देखिए क्या हुआ, एक हाथ पे मेरे पता नहीं कहाँ से काजल लग गया और वो थोड़ा सा लग गया, लेकिन कोई बात नहीं, वो क्लीन हो गया। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, बीच बीच में हाथों को चेक करते रहे, जिन फिंगर्स को आप यूज़ कर रहे हैं उनको चेक कर लीजिए कहीं उन पर कोई और प्रोडक्ट तो नहीं लगा है, मालूम पड़े आपका पूरा बेस ख़राब हो गया। तो यहाँ पे हल्का सा मैंने नोज़ पे एक डॉट लगाया, एक फोर है अपनी फोर हेड पे, और उसके बाद मैंने एक डॉट दिया नीचे और मैंने इन सबको कर लिया अच्छे से ब्लेंड। इसके बाद मैंने फिर अगेन स्विस ब्यूटी की ये आई शेडो किट लिया, उसमें से मैंने ये ब्राउन कलर लिया है डार्क वाला, और मैंने अपने आंखों के नीचे एक लाइन बना ली है, यानी कि जो मैं काजल लगाऊंगी बाद में उसको लॉक करने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है ये शेड। तो आप ये देखिए वाला मैंने शेड लिया है। ये शेड क्या है, आपको जब कोई शेड समझ में ना आए ना तो आप काजल के नीचे, आईज़ के नीचे आई मेकअप लुक कंप्लीट करने के लिए आप ये लगा लें। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है अपना फेसेस कनाडा का आईलाइनर और मैंने आईलाइनर अप्लाई कर लिया है। जो बिगनर्स हैं या जिन्हें बहुत पतला आईलाइनर लगाने की शौक़ है दोस्तों, वो ज़रूर या ट्राई करें फेसेस कनाडा का जो उसका एप्लीकेटर है बहुत ही स्मूथ है और बहुत ही थिन है, तो इससे आप जितना थिन चाहें उतना आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने सिर्फ कॉर्नर पे आईलाइनर अप्लाई करा है, पूरी आंखों पे आईलाइनर मैंने अप्लाई नहीं करा है। कोने में मैंने एक बना लिया है विंग सा। उसके बाद मैंने यहाँ पे पैक का ये न्यूड कलर का मैंने काजल अप्लाई करा है आंखों में, और नीचे में ऑलरेडी पहले से ही काजल को लॉक करने के लिए ब्राउन कलर का जो मैंने है आई शेडो लगा लिया है। फिर मैंने यहाँ पे वेट एंड वाइल्ड कर लिया है हाईलाइटर, चिक्स को हाईलाइट करा, सेंटर ऑफ नोज को हाईलाइट करा, क्यूपिड बो को करा, चिन को करा, फोरहेड को करा, इन सब पार्ट्स को मैंने हाईलाइट करने के बाद दोस्तों अपने मेकअप को बाद में लिपस्टिक के साथ करा कंप्लीट। तो ऑलमोस्ट ही हमारा हो चुका है। मस्कारा भी लगाया था, आई थिंक शायद मैं मस्कारा की क्लिप लेनी भूल गई हूँ। Let us check, आगे हम चेक करते हैं कि मैंने मस्कारा लगाते हुए इसमें क्लिप ऐड ली है, शूट करी है नहीं है। शुक्र है ली थी। तो मैंने लोअर और अपर दोनों आईलैशेस पे अच्छे से मस्कारा का कोट लगाया। तो मैं फेक लैशेस दोस्तों कम यूज़ करती हूँ, आप चाहें तो आप लगा सकते हैं। यहाँ लिप्स को मॉइस्चराइज कर रही हूँ ब्लू हेवन के लिप बाम से। आप स्टार्टिंग में ही करना होता है, लेकिन मैं भूल गई थी, उसके लिए सॉरी। कहीं जाना था, थोड़ी जल्दी में भी थी दोस्तों, तो हो जाता है ऐसा। तो यहाँ पे अब देखिए लिपस्टिक की क्लिप मैं लेना फिर भूल गई, तो मैंने लिपस्टिक का यहाँ पे शेड मेंशन कर दिया। ब्लू हेवन की है, बहुत ही प्यारा सा शेड है, ब्राउन कलर का शेड है, ब्लू हेवन एलिगेंस का शेड है। और आप मेकअप लुक देख सकते हैं दोस्तों कितना सटल सा हुआ है, कुछ ओवर नहीं लग रहा है, फेस ऐसा नहीं लग रहा कि मैंने ब्लश ज़्यादा लगा लिया हो, हाईलाइटर ज़्यादा लगा लिया हो, या आई मेकअप बहुत ज़्यादा डार्क हो गया हो। डे टाइम के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट मेकअप हुआ था दोस्तों, और बहुत ही अच्छा लग रहा था। और जो लिपस्टिक है वो ये है ब्लू है एली ब्लू हेवन की एलिगेंस लिक्विड लिपस्टिक और इसका शेड है नंबर ट्वेल्व। तो ये आप ट्राई करें, काफ़ी मतलब ब्राउन का ना काफ़ी डिफरेंट सा, काफ़ी अच्छा सा शेड है। तो यही थी दोस्तों मेकअप लुक जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। छोटे सा बेल आइकन होता है उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो छोटे सा बेल आइकन होता है उसे भी हिट कर लीजिएगा ताकि आपका वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिल सके। सो, दोस्तों must try this makeup video, very easy and quick और किसी भी आउटफिट के साथ आप इसे कर सकते हैं। बहुत।